मंत्री मंडल में मेरे सयोगी स्रिमान रमेश पोखरियाल निशंग जी, स्रिमान संजे धोत्रे जी, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी राष्ट्रिय सिक्षानिती के संदर्प में आज का ये इवेंट इस कॉंक्लेव से भारत के एजुकेशन वर्ल को विबिन पहलूँओं के बारे में विस्त्रुत जानकारी मिलेगी जितनी जानकारी और जादा जानकारी जादा स्पस्ट होगी फिर उत्राही आसान इस राष्ट्रिय सिक्षानिती का इंप्लिमेंटेशन भी होगा साथ्यों तीन चार साल के व्यापक विचार विमर्ष के बाद लाखों सुझाओं पर लंबे मन्थन के बाद राष्ट्रिय सिक्षानिती को स्विकृत किया गया है आज देश भर में इसकी व्यापक चर्चा हो रही है अलग-अलग शेत्र के लोग अलग-अलग विचारधाराओं के लोग अपने व्यूज दे रहे हैं राष्ट्रिय सिक्षानिती को रिव्यू कर रहे हैं यह एक हेल्दी डिबेट है यह जितनी ज्यादा होगी उतनाही लाब देश की सिक्षा व्यवस्ता को मिलेगा यह भी खुशी की बात है कि राष्ट्रिय सिक्षानिती आने के बाद देश के किसी भी खेत्र से किसी भी वर्ग से यह बात नहीं उठी कि इसमें किसी तरह का बायस है या किसी एक तरफा कोई जुकाव है यह एक इंडिकेटर भी है कि लोग बरसों से बरसों से चली आ रही एजुकेशन सिस्टिम में जो बडलाव चाहते थे वो उन्हें देखने को मिले है वैसे कुछ लोगों के मन में ये सवानाना बहुत स्वाभाविक है कि इतना बड़ा रिफार्म कागेज पर तो कर दिया लेकिन इसे जमीन पर कैसे उतारा जाएगा यानि अब सबकी निगाएं इसके इंप्लीबेंटेशन की तरफ है इस चैलेंज को देखते हुए जवस्ताओं को बनाने में जहां कहीं कुछ सुधार की आवशक्ता है वो हमें सब को मिलकर के करना है और करना ही है आप सभी राष्ट्रिय शिक्षानिती के इंप्लीमेंटेशन में और उस काम में सीधे तोर पर जुड़े हैं और इसलिए आप सब की भूमिका बहुत जादा है बहुत एहम है जहां तक पोलिटिकल विल की बात है मैं पूरी तरह कबिटेड हूँ मैं पूरी तरह आपके साथ हूँ साथियों हर देश अपनी सिख्षा व्यवस्था को अपनी नेशनल वैल्यूस के साथ जोड़ते हुए अपने नेशनल गोल्स के अनुसार रिफार्म्स करते हुए आगे बढ़ता है मक्सद ये होता है कि देश का एजुकेशन सिस्टिम अपनी वर्तमान और आने वाली पीडियों को फ्यूचर रेडी रखे फ्यूचर रेडी करे भारत की नेशनल एजुकेशन पालिसी राष्ट्य शिक्षानीती का आधार भी यही सोच है राष्ट्य शिक्षानीती 21 सदी के भारत की नए भारत की फाउंडेशन तयार करने वाली है 21 सदी के भारत को हमारी युवाओं और हमारी युवाओं को जिस तरह की एजुकेशन की जरूरत है जैसे स्किल्स चाहिए राष्ट्य शिक्षानीती पर इन बातों पर विशेश फोकस हैं भारत को ताकतवर बनाने के लिए विकास की नई उचाई पर पहुचाने के लिए भारत के नागरिकों को और ससक्त करने के लिए उन्हें जादा से जदा अवसरों के उप्यूक्त बनाने के लिए इस education policy में खास जोर दिया गया है जब भारत का student चाहे वो नर्सरी में हो या फिर college में scientific तरीके से पढ़ेगा तेजी से बदलते हुए समाय और तेजी से बदलती जरूरतों के हिसाब से पढ़ेगा तो वो nation building में constructive भूमी का निभा पाएगा साथियों बीते अनेक वर्षों से हमारे education system में बड़े बडलाव नहीं हुए थे परणाम यह हुआ कि हमारे समाज में curiosity और imagination की values को promote करने के बजाए बेड़ चाल को ही पोच्छान मिलने लगा था कभी doctor बनने के लिए होड लगी कभी engineer बनाने की होड लगी कभी वकील बनाने की होड लगी interest और demand की mapping की ये बिना philosophy of education ना हो परपज of education ना हो साथियों आज गुरुवर रविंद्रनाथ ठाकूर की पुनितिती भी है वो कहते थे उच्चतम सिक्षा वो है जो हमें सिब जानकारी नहीं देती बल्कि हमारे जीवन को समस्त अस्तित्व के साथ सद्भाव में लाती है निश्चित तोर पर राष्ट्रिय सिक्षा नीती का ब्रहत लक्ष इसी से जुड़ा है इसके लिए टुकुणों में सोचने के बजाए एक होलिस्टिक एप्रोच की जरुवत थी जिसको सामने रखने में राष्ट्रिय सिक्षा नीती सफल रही है साथियों आज जब राष्ट्रिय सिक्षा नीती मूर्तर रूप ले चुकी है तो मैं उस समय और सवालों की भी चर्चा आप से करना चाहता हूँ जो हमारे सामने शुरुवाती दिनों में आये थे उस समय जो दो सबसे बड़े सवाल थे वो यही थे कि क्या हमारी शिक्षा व्यवस्ता हमारे युवाओं को क्रियेटिव, कुरियोसिटी और कमिट्मेंट ड्रिवन लाइप के लिए मोटिवेट करती है आप लोग इस शेत्र में इतने वर्सों से है आपने अपना जीवन शिक्षा के लिए खपा दिया है, समर्पित किया है आप लोग इसका जवाब बहतर जानते है साथियो, हमारे सामने दूसरा सवाल था, कि क्या हमारी सिक्षा व्यवस्ता हमारे युवाओं को एमपावर करती है, देश में एक एमपावर सोसाइटी के निर्माण में मदद करती है आप सब इन सवालों से भी परिचित है और जवाबों से भी भली भाती परिचित है साथियो, आज मुझे संतोष है कि भारत की नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, राष्ट्रिय शिक्षा नीति को बनाते समय, इन सवालों पर गंबीरता से काम किया गया साथियों, बदलते समय के साथ एक नई विश्व विवस्ता, एक नई रंग रूप और विवस्ताओं में बड़लाओ एक नई विश्व विवस्ता खड़ी हो रही है एक नया ग्लोबल स्टांडर भी तै हो रहा है इसके हिसाब से भारत का एजुकेशन सिस्टेम खुद में बड़लाओ करें ये भी किया जाना बहुत जरूरी था स्कूल करिकुलम के 10 प्लस 2 स्ट्रक्शर से आगे बढ़कर अब 5 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 4 करिकुलम का स्ट्रक्शर देना इसी दिशा में एक कदम है हमें अपने स्टूडन्स को ग्लोबल सिटीजन भी बनाना है और इसका भी धान रखना है कि वे ग्लोबल सिटीजन तो बने लेकिन साथ साथ अपनी जड़ों से भी जुड़े रहें जड़ से लेकर के जग तक मनुझ से मानवता तक अतीज से आधुनिक्ता तक सभी बिंदुओं का समावेश करते हुए इस राष्टिय स्विक्षानीति का स्वरूप तै किया गया है साथियों इस बात में कोल विवाद नहीं है कि बच्चों के घर की बोली और स्कूल में पढ़ाई की भाषा एक ही होने से बच्चों के सिखने की गती बहतर होती है ये एक बहुत बड़ी वजह है जिसकी वजह से जहां तक संबव हो फिप्त क्लास तक बच्चों को उनकी मात्रु भाषा में ही पढ़ाने पर सहमती दी गई है इस से बच्चों को और बच्चों की नीव तो मजबुत होगी ही उनकी आगे की पढ़ाई के लिए भी उनका बेश और मजबुत होगा साथियों अभी तक जो हमारी सिक्षा विवस्ता है उसमें वाट टू थिंग मैं बहुत जिम्मेवारी से बोल रहा हूँ वाट टू थिंग पर फोकस रहा है जबकि इस सिक्षा निती में हाउ टू थिंग उस पर बल दिया जा रहा है ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आज जिस दोर में हम और ये दोर ऐसा है जहां इन्फरमेशन और कंटेंट की कोई कमी नहीं है एक प्रकार से बार आई हुई है हर प्रकार की जानकारी आपके मुबाइल फोन पर अविलेबल है जरूरी ये है कि कौन सी जानकारी हासिल करनी है क्या पढ़ना है इस बात को ध्यान में रखकर ही राश्टिय सिक्षानिती में प्रयास किया गया है कि जो पढ़ाई के लिए लंबा चोड़ा सिल्वस होता है देर सारी किताबे होती है उसकी अनिवारियता को कम किया जाए अब कोशिश ये है कि बच्चों को सीखने के लिए inquiry-based, discovery-based, discussion-based और analysis-based तरीकों पर जोड़ दिया जाए इससे बच्चों में सीखने की ललग बढ़ेगी और उनके क्लास में उनका participation भी बढ़ेगा साथियों, हर विद्यार्थी को student को ये अवसर मिलना ही चाहिए कि वो अपने passion को follow करे वो अपनी सुविधाव और जरूरत के हिसाब से किसी degree या कोई course को follow कर सके और अगर उसका मन करें तो वो छोड़ भी सके अक्सर ऐसा होता है कि कोई course करने के बाद student जब job के लिए जाता है तो उसे पता चलता है कि जो उसने पढ़ा है वो job की requirement को पुरा नहीं करता है कई student को अलग-अलग वजहों के से बीच में ही course छोड़ कर job करनी पढ़ती है ऐसे सभी students की जरूरता रख्यान रखते विए multiple entry exit का option दिया गया है अब student वापस अपने course से जूड़ कर अपनी job requirement के हिसाब से जादा effective तरीके से पढ़ाई कर सकता है learn कर सकता है इसका एक और aspect है जब students को ये भी स्वदंत्रता होगी कि अगर वो कोई course बीच में छोड़ कर दूसरे course में प्रवेश लेना चाहें तो वो कर सकते हैं इसके लिए वो पहले course से एक निश्चित समय तक break ले सकते हैं और दूसरा course जोइन कर सकते हैं higher education को stream से मुक्त कर दे multiple entry or exit credit bank के पीशे यही एक बहुत लंबे दूर की सोच के साथ हम आगे आए हैं हम उस एरा की तरफ बढ़ रहे हैं जहां कोई व्यक्ति जीवन भर किसी एक profession में ही नहीं टिका रहेगा बड़लाव निस्चित हैं मानके चलिए और इसके लिए उसे निरंतर खुद को re-skill और up-skill करते रहना ही होगा national education policy राष्ट्रिय शिक्षा निती में इसका भी बारी की से धान रखा गया है साथियों किसी भी देश के विकास में एक बड़ी भूमी का रहती है समाज के हर तपके की गरिमा उसकी dignity समाज का कोई व्यक्ति कोई भी काम करता हो कोई निम्न नहीं होता है हमें ये सोचना चाहिए एक बड़ी भज़े रही हैं के लिए वो कैसे अपना जीवन खपा रहे हैं उनके स्रम का सन्मान करना हमारी पीडी को वर्तमान को भावी पीडी को सिखना ही होगा इसलिए राष्ट्य शिक्षानिती में स्टूडन्ट एजुकेशन और डिगिनिटी आफ लेबर उस पर भी बहुत ध्यान दिया गया है साथियों 21 सदी के भारत से पूरी दुनिया को बहुत अपेक्षाएं है भारत का सामर्त है कि वो टैलेंट और टेक्नोलोजी का समाधान पूरी दुनिया को दे सकता है हमारी इस जिम्मेदारी को भी हमारी एजुकेशन पॉलिसी एड्रेस करती है राश्टिय शिक्षा नीती में जो भी समाधान सुजाए गए है उससे फुचरिस्टिक टेक्नोलोजी के प्रती एक माइंड सेट विक्सित करने की भावना भी है अब टेक्नोलोजी ने हमें बहुत तेजी से बहुत अच्छी तरह से बहुत कम खर्च में समाज के आखरी छोर पर खड़े स्टूडन तक पहुंचने का माध्यम दिया है हमें इसका जादा से जादा उप्योग करना है इस एजुकेशन पॉलिसी के माध्यम से टेक्नोलोजी आधारित बहतर कंटेंट और कोर्स के डेवलप्मेंट में बहुत मदद मिलेगी बेजिक कम्प्यूटिंग पर बल हो कोडिंग पर फोकस हो या फिर रिसर्ट पर ज़्यादा जोर यह सिर्फ एजुकेशन सिस्टी में नहीं बलकि पूरे समाज की एप्रोच को बदलने का माध्यम बन सकता है वर्चुल लैब वर्चुल लैब जैसे कंसेट ऐसे लाखो साथियों तक बहतर सिख्षा के सपने को ले जाने वाला है जो पहले से ही सब्जेक्स पढ़ी नहीं पाते थे जिसमें लैब एक्सपरिमेंट जरूरी हो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी राष्ट्य शिक्षानिती हमारे देश में रिसर्च और एजुकेशन के गैप को खत्म करने में भी एहम भूमी का निभाने वाली है साथियों जब इंस्टिटूशन्स और इंफास्ट्चर में ये रिफार्म्स रिप्लेक्ट होंगे तभी राष्ट्य शिक्षानिती को अधिक प्रभावी और त्वरीद गती से इंप्लिमेंट किया जा सकतेगा आज समय की मांग है कि इनोवेशन और एडप्शन की जो वेल्यूज हम समाज में निर्मित करना चाहते हैं वो खुद हमारे देश के इंस्टिटूशन से शुरू होनी चाहिए और जिसका नेत्र तो आप सब के पास है जब हम एड़ूकेशन और विशेश हाइर एड़ूकेशन को एंपावर सोसाइटी के निर्माता की रूप में खड़ा करना चाहते हैं तो इसके लिए हाइर एड़ूकेशन इंस्टिटूशन को भी एंपावर करना जरूरी है और मैं जानता हूं जैसे ही institutions को empower करने की बात आती है तो उसके साथ ही एक और शब्द चला आता है और वो शब्द आप बली बात ही जानते हैं वो शब्द क्या है? Autonomy Autonomy आप भी जानते हैं कि Autonomy को लेकर हमारे यहां दो तरह के मत पुरे देश में प्रवर्तमान है एक कहता है कि सब कुछ सरकानी नियंतरन से पूरी सक्ति से चलना चाहिए तो दूसरा कहता है कि सभी संस्थानों को By default Autonomy मिलनी चाहिए पहली अप्रोच में Non-Government संस्थानों के प्रती मिस्ट्रस दिखता है तो दूसरी अप्रोच में Autonomy को Entitlement के रूप में भी Treat किया जाता है Good Quality Education का रास्ता इन दोनों के बीच में से ही निकलता है दोनों मतों के मद्दे से ही निकलता है जो संस्थान Quality Education के लिए ज्यादा काम करें उसको ज्यादा Freedom से Reward किया जाना चाहिए इससे Quality का Encouragement मिलेगा और सको Grow करने के लिए Incentive भी मिलेगा National Education Policy राश्तिय शिक्षानिती आने से पहले हाल के वर्षों में आपने भी देखा है कि कैसे हमारी सरकार ने अनेकों अनेकों इंस्टिटूशन्स को Autonomy देने की पहल की है मुझे उमीद है राश्तिय शिक्षानिती का जैसे जैसे विस्तार होगा सिक्षा समस्थानों को Autonomy की प्रक्रिया भी और तेज होगी साथियों देश के पुर्वराश्पती महान वैज्यानिक Dr. A.P. J. Abdul Kalam कहा करते थे The purpose of education is to make good human beings with skill and expertise Enlightened human beings can be created by teachers वाकई सिक्षा व्यवस्ता में बदलाओ देश को अच्छे स्टूडन्स अच्छे प्रोफेशनल्स और उत्तम नागरिक देने का बहुत बड़ा माध्यम आप सभी हैं आप सभी टीचर्स ही हैं प्रोफेशर्स ही हैं सिक्षा जगत से जुड़े आप ही लोग इस काम को करते हैं और कर सकते हैं इसलिए नेशनल एजुकेशन पॉलिसी राष्ट्रिय शिक्षा नीती में डिगिनीटी अब टीचर्स का भी ज्यान रखा गया है एक प्रयास ये भी है कि भारत का जो टलेंट है वो भारत में ही रहकर आने वाली पीडियों का विकास करें राष्ट्रिय शिक्षा नीती में टीचर ट्रेनिंग पर बहुत जोर है वो अपनी स्किल्स लगातार अपडेड करते रहें इस पर बहुत जोर है I believe when a teacher learns a nation leads साथियों National Education Policy राष्ट्रिय शिक्षा नीती को अमल में लाने के लिए हम सभी को एक साथ संकल्प बद्धो कर काम करना है यहां से universities colleges school education boards अलग-अलग states अलग-अलग stakeholders के साथ सम्वाद और समनेवाई का नया दोर शुरू होने वाला है आप सभी साथी क्योंकि higher education के सबसे शिर्ष संस्तानों के शिर्ष में है तो आपकी जिम्मेदारी ज़्यादा है मेरा आग्रह है कि राष्ट्रिय शिक्षा नीती पर लगातार webinar करते रहिए discussions करते रहिए नीती के लिए रहन नीती बनाईए रहन नीती के लागू करने के लिए roadmap बनाईए roadmap के साथ timeline जोड़िये उसको implement करने के लिए resources, human resources इस सब को जोड़ने की योजना बनाईए और ये सारा चीज ये नई नीती के प्रकाश में आप ही को करना है राश्चे शिक्षानिती सिर्फ एक सरकुलर नहीं है राश्चे शिक्षानिती सिर्फ जर सरकुलर जारी करके notify करके implement नहीं हो सकती है इसके लिए मन बनाना होगा आप सभी को द्रड इच्छा शक्ती दिखानी होगी भारत के बरतमान और भविश को बनाने के लिए आप के लिए हम सब के लिए ये एक महा यग्य है 21 सदी में मिला हुआ एक बहुत बड़ा हमें आउसर है हमारे इन प्रयासों से पूरी शताब्दी को एक दिशा मिलने वाली है और इसमें इस गवरपुर अध्यायव में जुड़ने के लिए मैं आपको निवंतरी देता हूँ इसमें आपका योगदान बहुत आवश्यक है इस कौनकलेव को देख रहे सुन रहे प्रत्यक का योगदान आवश्यक है मुझे विश्वास है इस कौनकलेव में राश्चिय शिक्षा निती के इफेक्टिव इंप्लिमेंटेशन को लेकर बहतर सुझाओ बहतर समाधान निकल करके आएंगे और मैं विशेश रूप से आज जब मुझे अवसर मिला है तो सारवजनिक रूप से डॉक्टर कस्तुरी रंगन जी का उनकी पूरी टीम का बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ ये कम छोटा नहीं था बहुत बड़ा काम था बहुत लोगों के सुजाव थे बहुत अपेशाय थी और फुर्सो कौमा भी उधर उल हो जाता तो पता नहीं क्या हो जाता और इसलिए कस्तुरी रंगन जी और गुनी टीम ने कितनी बारी किसे एक तपश्या की तरह इस काम को किया होगा तब जाकर के संपूरत है बिबादों से मुक्त विश्वास से भरी हुई सपनों को सवारने वाली संकल्प को ताकत देने वाली और सिद्धी में अतूट सद्धा के साथ ये नई शिक्षानिती हमारे सामने आई है मुझे विश्वास है कि देश के भावी पीडी के उजबल भविश के लिए वर्तमान पीडी के सामर्तों को बढ़ाने के लिए ये नई शिक्षानिती बहुत काम आएगी मैं फिर एक बार शिक्षान जगत के आप सभी माहनुभावों को प्रणाम करते हुए बहुत पहुत शुब कामनाई देता हूँ बहुत पहुत आभारी वेक्ता करता हूँ मात्रु भाशेली मक्लू शिक्षना कली बेकू स्पेशली आईधनी तर्गतिय वर्गू मात्रु भाशेली शिक्षना पडिबेकू अनुवंथा विच्वार्वन्न प्रधानी नरेंद्रमोधी वरु उवत्तिना आत्मा भाश्मदली उले कमाणि दर्रे इदिन्दा मक्ला भविश्यक्ये उड़ले दागत्ते अनोदु अवरा आशावादा